माँ सर्वेश्वरी तुम पाही माम शरणागतम। नमस्कार मित्रों, मैं पंडित devesh panda, ज्योतिषाचार्य, तंत्र विशेषज्ञ। आज आपके समक्ष माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने का एक अचूक, अनोखा और सरल उपाय लेकर उपस्थित हुआ हूँ। इसे बताने से पूर्व हमेशा की तरह आप लोगों से विनम्र निवेदन, यदि आप लोगों को मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो कृपया सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे चैनल को। साथ में एक बेल आइकॉन का बटन भी दिया हुआ है, उसे ज़रूर टच कर दें, जिससे कि मेरे वीडियो, जो भी मैं नए वीडियो बनाऊं, आपको जल्द से जल्द मिल जाया करें टाइम पे। अब आगे बढ़ता हूं और आप लोगों को बताता हूं कि वो क्या सरल उपाय है जिसको करके आप माता लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं, अपने घर में धन्य धान्य की वृद्धि कर सकते हैं, सुखों की वृद्धि कर सकते हैं और रोगों का नाश भी कर सकते हैं। साथ में एक ऐसा सरल उपाय जिससे आपके सभी प्रकार के रोगों का नाश और धन्य धान्य की जो कमी महसूस कर रहे हैं वो भी दूर हो जाएगा, साथ में ग्रहों की शांति भी होगी। तो ये अनोखा सरल उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूँ। कपूर के बारे में आपने सुना होगा, पूजा पाठ में, आरती में अक्सर लोगों को आपने कपूर जलाते हुए देखा होगा। हिंदू परंपराओं में पूजा पाठ में अक्सर हम देखते हैं कि कपूर का प्रयोग होता है। कपूर जलाते ही हैं लोग, और कपूर जलाना बहुत ही शुभ माना गया है। कपूर जला के हम पूजा करेंगे तो ईश्वर कहीं ना कहीं हमसे प्रसन्न होते हैं। कपूर जलाने से सकारात्मक ऊर्जा निकलती है, जो कहीं ना कहीं हमें सकारात्मक शक्ति प्रदान करती है, सकारात्मक सोच को हमारी आगे बढ़ाती है। यदि आप रोज पूजा अर्चना करते समय कपूर जलाएं और पूजा करें तो माता लक्ष्मी आप पे हमेशा प्रसन्न रहेगी। जब भी आप सुबह अपने पूजा रूम में जाएं, पूजा करें तो ज़रूर कपूर जला के आरती करें। और जब भी कपूर जलाएं, मैं आप लोगों को ये मंत्र बता रहा हूँ, इसका उच्चारण करते हुए आप कपूर को जलाएं। मंत्र इस प्रकार है: कपूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। इस मंत्र को गाते हुए आप कपूर को जलाएं और ये नृत्य करेंगे तो आप देखिएगा माता लक्ष्मी आपसे हमेशा प्रसन्न रहेगी। और माता लक्ष्मी यदि प्रसन्न है तो आपके घर में कभी भी धन्य धान्य की कोई कमी नहीं रहेगी। कपूर के अनेक फायदे हैं मित्रों, मैं आपको और भी फायदे बता रहा हूँ।
यदि आपको आपके कुंडली में शनि संबंधी कोई दोष है या राहु केतु संबंधी कोई दोष है तो आप मंगलवार के दिन बजरंगबली के मंदिर जाएँ और दो कपूर वहाँ पे जला के उनकी पूजा करें और हनुमान चालीसा का पाठ करें। आप देखिएगा आपके शनि राहु केतु के जो भी दोष हैं, उनका निवारण अपने आप होने लगेगा। यदि पितृदोष है आपको, आप लगा हुआ है तो आप रोज अपने घर में रात के समय कपूर जलाएँ। जलाने से पहले कपूर को घी में डुबो डुबो लें। घी में डुबोने के पश्चात उसे जलाएँ। ये भी पितृदोष से भी कहीं ना कहीं आपको मुक्ति दिलाता है कपूर। साइंटिफिक बेनिफिट भी इसका बहुत ज़्यादा है। यदि आप कपूर जलाएँगे तो जो आपके घर में स्मॉल बैक्टीरियाज हैं, जो हानिकारक बैक्टीरिया होंगे आपके घर में, वो अपने आप भाग जाएँगे। तो बहुत से अनोखे फ़ायदे हैं कपूर के। तो मित्रों, इसके साथ मैं यहीं आपसे विदा लेता हूँ। जय माता दी, नमस्कार मित्रों।